अगर ये मशाल जली है, ये चिंगारी।
देहरादून में आजकल एक तरफ Allah Hu Akbar और दूसरी तरफ जय श्री राम के नारे लगते दिखाई दे रहे हैं। ऐसे नारों से देहरादून में सांप्रदायिक तनाव भड़क सकता है। पूरा मामला क्या है आपको डिटेल में बताते हैं। दरअसल ये तीसरी बार है जब राजधानी देहरादून में Allah Hu Akbar और जय श्री राम के नारे लगे हों। इससे पहले ऐसे नारे दो बार देहरादून के विकास नगर विधानसभा में लग चुके हैं। पिछले दो बार जब ये नारे लगे थे तो तब मामला हिंदू लड़कियों से छेड़छाड़ से जुड़ा था, लेकिन अब मामला राजनीतिक है और अब ये मामला UCC के विरोध से जुड़ा है। दरअसल बीते बुधवार को नुमाइंदा ग्रुप और आम इंसान पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अकील अहमद के नेतृत्व में UCC के विरोध में Uttarakhand राजभवन कूच का आह्वान किया गया था। इस दौरान भारी संख्या में लोगों ने राजभवन कूच किया, लेकिन पुलिस ने सभी प्रदर्शनकारियों को राजभवन से पहले ही हाथी बड़कला में रोक लिया। इस दौरान वहां भारत माता की जय और इंकलाब जिंदाबाद के नारे गूंज रहे थे, लेकिन तभी वहां से गुजर रहे कुछ स्कूली बच्चों ने भीड़ को देखकर जय श्री राम के नारे लगा दिए, जिससे नुमाइंदा ग्रुप और आम इंसान पार्टी के कार्यकर्ता भड़क गए और उन्होंने भी नाराय तकबीर और Allah Hu Akbar के नारे लगाने शुरू कर दिए, जिससे माहौल में अचानक गर्मी आ गई। पुलिस और प्रशासन की मौजूदगी में लगे नाराय तकबीर और Allah Hu Akbar के नारे अचानक लगने से और गाली गलौच होने से आयोजकों में हड़कंप मच गया। आयोजकों ने बामुश्किल नारे लगाने वाले लोगों को शांत किया, जिसका वीडियो अब सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि जय श्री राम के नारे की प्रतिक्रिया में जब नाराय तकबीर और Allah Hu Akbar के नारे लगे तो लोगों में कितना गुस्सा था। इससे साफ जाहिर होता है कि UCC के विरोध की आड़ में कुछ लोग धर्म विशेष का एजेंडा चला रहे हैं, जो Uttarakhand की शांत फिजाओं को अशांत करने पर तुले हैं। अक्सर राजनीतिक पार्टियां अपने राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए पहले ऐसे मुद्दे उठाते हैं और फिर रैलियों में ऐसे नारे लगाते हैं। अब जरूरत है कि पुलिस प्रशासन को इस मामले की जाँच करानी चाहिए और रैली आयोजन करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। अगर इस दौरान भीड़ बेकाबू हो जाती है तो इसका जिम्मेदार कौन होता? अगर सांप्रदायिक तनाव बढ़ जाता तो इसका जिम्मेदार कौन होता? Punjab Kesari टीवी के लिए विकासनगर से सतपाल धानिया की रिपोर्ट।